StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Hi everyone, this is Veronica. आज का टॉपिक Ramsar sites पे है, क्योंकि Current Affairs क्या है, इंडिया ने पांच और जो साइट्स हैं वेटलैंड्स की उनको Ramsar साइट घोषित किया है। तो यहाँ पे आपका याद करने का काम और भी बढ़ जाता है, क्योंकि अब ये 49 से 54 हो गई हैं। आपकी कोई भी क्वेरी हो आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हैं सोशल मीडिया पे, because I feel together we can make a huge difference. Telegram पे आप कनेक्ट कर सकते हैं for your queries and PDF. बाकी मैं आपको बता दूं कि हमारा LIVE Foundation Batch UPSC Mains plus Pre का शुरू हो रहा है। और देखिए ऐसे इसका प्राइस 19,499 है, बट अगर आप डिस्काउंट कोड यूज़ करेंगे वीरो लाइव तो आपको और भी कम प्राइस में मिलेगा। So this course is basically very affordable और उसके साथ साथ क्वालिटेटिव एक्सपर्ट्स के द्वारा आपको यहाँ पे पढ़ाया जाएगा। फर्स्ट अगस्त से ये Batch शुरू हो रहा है हमारा सिक्स पी एम शाम को। तो UPSC की तैयारी आपकी आसान हो सकती है StudyIQ के साथ if you enrol yourself. So I would suggest you should enrol. Now coming back to this topic, environment ecology वैसे भी UPSC के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। हर बार मैं आपको बताती हूँ, प्री में 20 से 30 क्वेश्चन आपके इन्वायरमेंट से रिलेटेड होते हैं और 3 से 4 क्वेश्चंस आपके मेंस में भी आते हैं और बाकी सब्जेक्ट्स में भी अगर आप इन्वायरमेंट से जुड़ी हुई, क्योंकि आप कोई भी आंसर राइटिंग जब करते हैं तो हर एस्पेक्ट देते हैं, उसका इकोनॉमिक एस्पेक्ट क्या है, पॉलिटिकल एस्पेक्ट क्या है, आपको इन्वायरमेंट एस्पेक्ट भी लिखना है, तो हर सब्जेक्ट में भी ये इंपॉर्टेंट है, बाकी आंसर्स लिखने में भी आपको मदद करेगा। एंड उसके साथ साथ इन्वायरमेंट जो है, जो आपका इंटरव्यू होता है वहाँ पे भी पूछा जाता है, इन्वायरमेंट एंगल से क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जाते हैं, right. Now coming back to this topic, क्योंकि जैसे मैंने आपको बोला आपका याद रखने का काम जो है वो बढ़ गया है। 5 और Ramsar sites जो हैं उनको ऐड किया गया है, तो यानी 49 साइट्स आपकी पहले थी जो कि अब हो गई 54। और इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस की Ramsar sites होती हैं। कौन कौन सी साइट्स को इस बार रामसर में ऐड किया गया है, you should remember. Karikili bird sanctuary, 3 इनमें से तमिलनाडु में अगर आप देखेंगे, Pallikaranai marsh reserve forest Tamil Nadu, Pichavaram mangrove Tamil Nadu, Sakhya Sagar Madhya Pradesh, Pala wetland Mizoram. तो ये 5 साइट्स को इंक्लूड किया गया है, इनको याद रखिए। अ, ये देखिए हिंदू में भी और अलग अलग जगह आपको ये न्यूज़ देखने को मिलेगी। नाउ कमिंग बैक, वेटलैंड्स पे वैसे भी हमने बहुत डिस्कशन किया और प्री में भी सवाल वेटलैंड्स पे आया है। तो वेटलैंड क्या होते हैं बताइए ज़रा। वेटलैंड वो एरिया है लैंड का जो कि एक शैलो लेयर ऑफ वाटर से, यानी पानी की एक लेयर से भरा पड़ा है। या तो देखिए वेटलैंड पूरे साल, जैसे एक लैंड का पीस है वहाँ पे पूरे साल पानी उसके ऊपर रहेगा, बहुत ज़्यादा पानी नहीं होता, शैलो लेयर, हल्की लेयर पानी की रहती है। या फिर सीजनल, किसी सीजन में वहाँ पे पानी रहेगा तो उसको वेटलैंड बोलते हैं। वेटलैंड की ये खासियत है, देखिए हो सकता है कि साल के कुछ समय तक ही आपको इस पे ज़मीन जो है टोटली ड्राई दिखे, लेकिन इसको तो भी हम वेटलैंड में कंसीडर करते हैं क्योंकि यहाँ पे जो ग्राउंड टेबल है, ग्राउंड वाटर का, वो लैंड के काफ़ी पास रहता है, जिसकी वजह से एक्वाटिक प्लांट्स वहाँ पे ग्रो कर सकते हैं। इस तरह के लैंड को हम वेटलैंड बोलते हैं। देखिए वेटलैंड में कुछ अलग-अलग तरह के लैंड्स आते हैं, जैसे आपके स्वैम्पी एरियाज आ जाएंगे, है ना, स्वैम्प्स आ जाएंगे, आपके मार्शी एरियाज आ जाएंगे। यूजुअली हम इनको एक ही कैटेगरी में इंक्लूड करते हैं कि स्वैम्पी एरियाज, मार्शी एरियाज या बॉग्स भी होते हैं आपके, इनको एक ही जैसी कैटेगरी में रखा जाता है, लेकिन इनमें डिफरेंस है। वेटलैंड तो आप समझ गए कि पूरे साल उसमें पानी रह रहा है या सीजन में पानी रह रहा है, लेकिन ग्राउंड टेबल पे ग्राउंड वाटर उसका काफ़ी ज़्यादा है ताकि एक्वाटिक लाइफ वहाँ पे थ्राइव कर रही है। That is a wetland. Now wetland के अन-, अंदर स्वैम्पी, मार्शी, बॉग ये एरियाज आ सकते हैं। स्वैम्प, अब ये डिफरेंस क्या है इनमें, डिफरेंस अगर आपसे कोई पूछे, डिफरेंस है प्लांटेशन का, कि किस तरह का प्लांटेशन यहाँ पे होता है। जो स्वैम्पी एरियाज हैं इनको माना जाता है these are the forested areas. Forested यानी यहाँ पे बड़े-बड़े हार्डवुड ट्रीज जो हैं वो ग्रो करते हैं, उन एरियाज को हम स्वैम्पी एरियाज बोलते हैं। वहाँ पे भी पानी रहता है but those are the swampy areas जो फॉरेस्टेड हों, ट्रीज ग्रो करें। मार्शी एरिया स्वैम्पी एरिया से कैसे डिफरेंट है, यहाँ पे आपके सॉफ्ट वुड ग्रो करती है, जैसे आपके यहाँ पे ग्रासेस ग्रो करेंगे या हर्बेशियस प्लांट्स जो हैं वो ग्रो करेंगे, उस एरिया को हम मार्शी एरिया बोलते हैं। और बॉक्स बेसिकली वो लैंड हो गया जहाँ पे पानी में काफ़ी एसिडिक वाटर हो, हाई एसिडिटी हो, हाईली एसिडिक एरिया हो, और उसके साथ साथ यहाँ पे जो ऑक्सीजन लेवल है वो काफ़ी लो होता है, लो ऑक्सीजन लेवल बॉग्स में होता है। So these are the differences जो आपको मालूम होने चाहिए, swampy, marshy, bog, wetland, right. So I hope this is clear to you. Now wetlands का इंपॉर्टेंस क्या है? देखिए वेटलैंड्स लैंड का वो पीस है जहाँ पे लैंड और वाटर मिल रहा है और एक नया तरह का एरिया बन रहा है जो एक अलग तरह की स्पीशीज़ को, बायोडाइवर्सिटी को सपोर्ट करता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है ह्यूमन सर्वाइवल के लिए, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी के लिए, क्योंकि यहाँ पे पानी भी मिलता है, प्रोडक्टिविटी भी अगर आप देखेंगे, बिकॉज बहुत सारे प्लांट के स्पीशीज़ और एनिमल्स अपने सर्वाइवल के लिए वेटलैंड्स पे डिपेंड करते हैं। वेटलैंड्स इकोसिस्टम के लिए यू नो इंडिस्पेंसेबल है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फ्रेश वाटर सप्लाई यहाँ पे ह्यूमन पॉपुलेशन को यहाँ से मिल रही है, फूड मिल रहा है, बिल्डिंग मटेरियल्स मिल रहे हैं, फ्लड कंट्रोल हो रहा है, ग्राउंड वाटर आपका रिचार्ज हो रहा है, क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन जो है उससे आपको बचाता है। So this is very important. हम वर्ल्ड वेटलैंड डे भी सेकेंड फरवरी को टू थाउज़ेंड ट्वेंटी टू ट्वेंटी में मनाया गया। तब देखिए अलग अलग थीम्स रहते हैं, बट सेकेंड फरवरी को इसको मनाया जाता है। अब यहाँ पे देखिए अब नए पांच Ramsar sites इंक्लूड हो गए हैं, बाकी देशों में भी इस तरह से इंक्लूड होते होंगे, बट ऑलमोस्ट आप लगा लो इलेवन थाउजेंड स्क्वायर किलोमीटर्स में आपके Ramsar वेटलैंड्स जो हैं वो फैले हुए हैं। वेटलैंड्स तो कोई भी हो सकते हैं, लेकिन जिनका इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस है उनको हम Ramsar साइट में इंक्लूड करते हैं। और इंडिया में सबसे ज़्यादा, बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं, कोई भी साउथ एशियन कंट्री नहीं होगी ऐसी जहाँ पे इतना ब्रेथ ये ट्रॉपिकल डाइवर्सिटी आपको मिलेगा। यूनाइटेड किंगडम में ऑलमोस्ट 175, मैक्सिको में 142, स्मॉलर कंट्रीज़ हैं इंडिया से, तो यहाँ पे इतने ज़्यादा आपको वेटलैंड्स जो हैं मिलेंगे। इंडिया में अभी सिर्फ 54 ही हुए हैं 49 से, और अभी तक ये भी न्यूज़ है कि फिफ्टींथ अगस्त तक शायद कुछ और वेटलैंड्स भी इसमें ऐड किए जाएंगे एज Ramsar साइट। अब किसी वेटलैंड को अगर हम रामसर लिस्ट में इंक्लूड कर रहे हैं तो उसका क्या मतलब है? देखिए इसकी वजह से कोई international fund, increased international fund उस साइट के लिए नहीं मिलेगा, लेकिन एक चीज़ का फ़ायदा होगा कि स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट उस जगह को ज़्यादा अच्छे से देखने लगेगी, ज़्यादा कंजर्वेशन एफर्ट्स जो हैं अपने वो लगाने लगेगी, ताकि वहाँ पे ह्यूमन या मैन मेड एंक्रोचमेंट जो है वो ना हो, क्योंकि Ramsar साइट में आपके टूरिस्ट आएंगे, वहाँ से आपको रेवेन्यू आएगा और आप इन साइट्स को ज़्यादा प्रोटेक्ट कर पाएंगे। अब Ramsar साइट जो है, किसी भी वेटलैंड को अगर रामसर लिस्ट में डालना है, कोई ना कोई क्राइटेरिया है जो वो पूरा करना चाहिए। नाउ नाइन क्राइटेरिया, उनमें से कोई एक पूरा करना चाहिए, एटलीस्ट वन, जैसे कि कोई वल्नरेबल, एंडेंजर्ड या क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशीज़ को वो सपोर्ट कर रही है, राइट। इस तरह का कोई भी एक जो भी नाइन क्राइटेरिया है, एक क्राइटेरिया वो साइट पूरा करनी चाहिए। और बीस, जैसे कि बीस हज़ार से ज़्यादा, बीस हज़ार या बीस हज़ार से ज़्यादा वाटर बर्ड्स को सपोर्ट कर रही है, वहाँ पे फूड या फिशेस इंपॉर्टेंट सोर्स हैं, स्पॉनिंग ग्राउंड है, नर्सरी है, माइग्रेशन पाथ है, क्योंकि बहुत सारे वेटलैंड्स पे आप देखेंगे माइग्रेटरी बर्ड्स भी आते हैं, तो इस तरह के क्राइटेरिया यहाँ पे रखे गए हैं। नौ Ramsar convention क्या है? 1971 में इसको साइन किया गया ईरानियन सिटी रामसर में। इंटरगवर्नमेंटल एकॉर्ड है ये, oldest, one of the oldest अगर आप इकोलॉजिकल वे में इसको देखेंगे 1971 में, क्योंकि ये साइन किया गया कन्वेंशन ऑन wetlands के अंदर, इसको दूसरा नाम इसका कन्वेंशन ऑन wetlands भी है। तो आप देख सकते हैं ग्लोबल नेटवर्क wetlands का इससे एक मेंटेन्ड है, किसके लिए? कंजर्वेशन के लिए, कि हमें उसको प्रोटेक्ट करना है, बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को मेंटेन करना है ताकि ह्यूमन लाइफ वहाँ पे सस्टेन रहे। अब Ramsar convention छः ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनके साथ, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जिनके साथ मिलकर काम करती है, जैसे Bird Life International, International Union for Conservation of Nature I U C N, International Water Management Institute, Wetlands International, W W F, International Wildfowl and Wetlands Trust, इनके साथ मिलके ये काम करते हैं। अब Ramsar convention on wetlands report, तो यहाँ पे ये माना जा रहा है कि वेटलैंड्स बहुत जल्दी से ख़त्म हो रहे हैं, फॉरेस्ट से भी तेज़ी से वेटलैंड्स हमारे ख़त्म हो रहे हैं। 35% वेटलैंड्स हम खो चुके हैं 1970 से 2015 के बीच। तो एक अलार्मिंग सिचुएशन है ये, अर्जेंट अटेंशन इसको चाहिए ताकि हम यहाँ पे वेटलैंड्स को बचा पाएँ, क्योंकि वेटलैंड्स ख़त्म हो गए तो उसके साथ साथ बहुत सारे जो स्पीशीज़ उस पर डिपेंड करते हैं, चाहे वो प्लांट के, एनिमल के हैं, बर्ड के हैं, वो ख़त्म हो जाएंगे। अब एक बार हम इन साइट्स को देख लेते हैं जो नई साइट्स इंक्लूड की गई हैं, जैसे कारिकिली बर्ड सेंचुरी जो है 61.21 हेक्टेयर प्रोटेक्टेड लैंड है तमिलनाडु में, कांचीपुरम डिस्ट्रिक्ट जो है आपका तमिलनाडु का, वहाँ पे ये लोकेटेड है। बर्ड सेंचुरी है, 5 किलोमीटर वाइल्ड बेल्ट है, यहाँ पे बहुत सारे आपको ग्रे हेरॉन, स्टॉर्क, स्पूनबिल, इस तरह के बर्ड्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे और इसको आप देख सकते हैं वेटलैंड को रामसर लिस्ट में डाला गया। Pallikaranai marsh reserve forest, again the word is marsh here, now you know marshy area में किस तरह का प्लांटेशन होगा। ये one of the last remaining natural wetland है चेन्नई सिटी का। Marsh drains in an area of 250 square kilometres और यहाँ पे तमिलनाडु स्टेट वेटलैंड अथॉरिटी जो है उनके अकॉर्डिंग ये one of the few natural coastal aquatic habitats है जो वेटलैंड के लिए इस क्राइटेरिया में आता है, जो कोस्टल एक्वाटिक हैबिटेट आप इसको बोलते हैं। कोस्टल बहुत कम है क्योंकि बाकी वेटलैंड्स तो आपको मिलेंगे, लेकिन कोस्टल एक्वाटिक हैबिटेट्स यहाँ पे हैं वो कम मिलेंगे, तो one of the few wetland ये है। पीचावरम मैंग्रोव ये लोकेटेड है village near Chidambaram, Cuddalore district जो तमिलनाडु का है वहाँ पे। ये एक आइलैंड है और यहाँ पे बहुत ज़्यादा पानी से कवर्ड है। मैंग्रोव फॉरेस्ट ये बेसिकली हैं। मैंग्रोव अगर आप देखेंगे, the mangrove is one of the largest mangrove forest in India covering 1100 hectares. इतना एरिया ये कवर करते हैं ये मैंग्रोव फॉरेस्ट इंडिया में अगर आप देखेंगे, नॉट दिस पर्टिकुलरली, लेकिन मैंग्रोव्स आप देखेंगे कितना एरिया कवर करते हैं इंडिया में, तो यहाँ पे मैंग्रोव्स ग्रो करते हैं। अब साखिया सागर ये मध्य प्रदेश में है, ये बना था मैनियार रिवर 1918, उसकी वजह से ये क्रिएट हुआ था दिस वेटलैंड, और ये इंटीग्रल पार्ट है माधव नेशनल पार्क शिवपुरी जो कि मध्य प्रदेश में है। यहाँ पे आपको मार्श क्रोकोडाइल्स जो हैं वो देखने को इस लेक में मिलेंगे। पाला वेटलैंड जो है जिस तरह से आप देख सकते हैं ये मिजोरम में है, साहिया डिस्ट्रिक्ट मिजोरम में। यहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स, बर्ड्स, रेप्टाइल्स इस पर डिपेंड करते हैं। और गवर्नमेंट ऑफ मिजोरम अगर आप देखेंगे इसका जो जोग्राफिकल लोकेशन है पाला वेटलैंड का, ये इंडो बर्मा बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट के अंदर भी आता है। It is very rich in animal and plant species. This lake is major component of Palak wildlife sanctuary जो है उसका एक मेजर पार्ट है ये, और बहुत ज़्यादा बायोडाइवर्सिटी को सपोर्ट करता है। तो ये आप देख सकते हैं कि इस तरह से पांच जो एरियाज़ हैं उनको रामसर में डा-, डाला गया है। ये आपके लिए कुछ factual information. Oldest Ramsar site Chilika lake Orissa 1981 में बनी। क्योलादियो घाना ये राजस्थान में 1981 में बना। यहाँ पे कुछ लार्जेस्ट के बारे में बताया है, सुंदरबन वेटलैंड जो है कितना एरिया कवर कर रहे हैं इंडिया के। वेम्बनाड कोल वेटलैंड केरला में, चिलिका लेक उड़ीसा में। सो ये कुछ लार्जेस्ट Ramsar sites हैं इंडिया की। अब रिलेटेड uh, फैक्ट्स आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं, देखिए आप पढ़ सकते हैं इनको। Around 2400 Ramsar sites world में हैं और world's first site was Coburg Peninsula in Australia. This is very important कि पहला साइट कौन सा था, इसको 1974 में डेजिग्नेट किया गया। Bolivia largest area Ramsar protection का बोलिविया के अंडर आता है। अब यहाँ पे देखिए कुछ कन्वेंशन है, जैसे मॉन्ट्रे, इसका spelling M O N T R U X है, इसको प्रोनाउंस आप करते हैं मॉन्ट्रे रिकॉर्ड। अब वेटलैंड्स आपको मैंने समझा दिया वेटलैंड्स क्या हैं। Ramsar लिस्ट ये भी मैंने आपको बता दिया कि इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस के जो वेटलैंड्स हैं, जो कंजर्वेशन के लिए इंपॉर्टेंट हैं, उनको यहाँ पे उन साइट्स को Ramsar लिस्ट में ऐड किया जाता है। अब Ramsar लिस्ट के अंदर आता है आपका मॉन्ट्रे रिकॉर्ड। इसमें Ramsar wetlands, वो वाले Ramsar wetlands इंक्लूड किए जाते हैं जिनको खतरा है। खतरा है यानी जहाँ पे कुछ चेंजेस हो चुकी हैं, उनका कैरेक्टर चेंज हो चुका है because of pollution, maybe because of technical developments, technological developments या फिर ह्यूमन इंटरफेरेंस की वजह से। तो इसका मतलब है जो मॉन्ट्रे रिकॉर्ड में wetlands, Ramsar wetlands आएंगे, उनको इमीडिएट अटेंशन की ज़रूरत है, उनको ज़्यादा कंजर्वेशन की ज़रूरत है। तो मॉन्ट्रे रिकॉर्ड में आपकी उस तरह के वेटलैंड्स जो हैं वो आएंगे। अब वेटलैंड्स को अलग अलग खतरा है, एंथ्रोपोजेनिक मैन मेड खतरे की बात करें, डेवलपमेंट की वजह से कंस्ट्रक्शन हो रही है, आप वाटर फ्लो को डाइवर्ट कर रहे हैं, पोल्यूशन है, सैंड माइनिंग हो रही है, ग्रेवल माइनिंग हो रही है, ग्लोबल वार्मिंग है, एसिड रेन है, तो ये सब थ्रेट्स हैं वेटलैंड्स को। Now the question for you is which of the following is oxbow wetland? Chandratal Himachal Pradesh में, नीलनाग कश्मीर, रुद्रसागर त्रिपुरा, लोकटक मणिपुर। तो आप मुझे बता सकते हैं कि I think Loktak Manipur जो है, आप एक बार चेक कीजिएगा, जहाँ तक मुझे याद है मॉन्ट्रे रिकॉर्ड में भी है ये, और कियोलादियो भी मॉन्ट्रे रिकॉर्ड में आपके दो हमारे important Ramsar sites already Montreux record में है। एक बार कंफर्म भी कर लीजिएगा, but this is what I remember. बाकी आप इसका आंसर मुझे दीजिए, ऑक्सबो वेटलैंड कौन सा है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, आंसर आपको टेलीग्राम में मिल जाएगा। Thank you so much.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।